आवाज़ की दुनिया के दोस्तों, कविता अच्छा लगे सब्सक्राइब करें। सुंदरकांड। माली मेघ माल बन पाल विकराल भट, नीके सब काल सींचे सुधा सार नीर के। मेघनाद ते दुलारो प्राण ते पियारो बागु, अति अनुराग जिए जातु धान धीर के। तुलसी सुजान सुन सिय को दर्श पाए, पैठो बाटिका बजाए बल रघुवीर के। विद्यमान देखत दसानन को कानून सु, तैस नैस कियो सासी समीर के। वहाँ मेघों के समय माली हैं और बड़े बड़े विकराल भट्ट उस बाग के राक्षस हैं। वे सब समय अमृत के सार सदृश मीठे जल से उसे अच्छे प्रकार सींचते हैं। धीर वीर रावण के चित्त में उस बाग के प्रति अत्यंत अनुराग था। उसे वह मेघनाथ से भी अधिक दुलारा और प्राणों से भी अधिक प्यारा था। गोसाई जी कहते हैं, ये सब जान सुनकर भी हनुमान जी जानकी जी का दर्शन पा श्री रामचंद्र जी के बल से बाग में निशंक घुस गए और रावण के रहते और देखते हुए भी सासी वायुनंदन ने उस वन को तहस नहस कर दिया। मित्रों, आवाज़ की दुनिया के दोस्तों, लंका दहन। बसन बटोरी बोरी बोरी तेल तम चर, खोरी खोरी दहाई आए बांधत लंगूर है। तैसो कपि कोचक डेरात ढीले गात कह के, लात के आघात सये जी में कहे कूर हैं। बाल किलकारी कह के तारी दे दे गारी देत, पाछे लागे बाजत निशान ढोल तूर है। बाल दी बढ़न लागी ठोर ठोर दीन्ही आगी, विध की दवारी कैंधो कोटि शतसूर है। राक्षस लोग गली गली दौड़कर कपड़े बटोर कर उन्हें तेल में डुबा डुबा कर हनुमान जी की पूंछ में बांधते हैं। वैसे ही खिलाड़ी हनुमान जी भी डरते हुए इसे शरीर को ढीला कर करके उनकी लातों को आघात सहन करते हैं और ये मन मन कहते हैं, ये सब कायर है। बालक विलाकारी मारवर तुलसी बजा बजा कर गाली देते हुए पीछे लगे हैं तथा नगाड़े ढोल और तुरही बजाए जा रहे हैं। पूंछ बढ़ने लगी और राक्षसों ने उसमें जहाँ तहाँ आग लगा दी, जिससे वह ऐसी जान पड़ती थी मानो वह विंध्य पर्वत की दावाग्नि हो अथवा सौ करोड़ सूर्य हो।
लाए लाए आगी भागी बाल जाल जहाँ तहाँ, लघु है निबकु गेरु मेरु तो विशाल भो। कोतकी कपीश कूद कनक कंगोरो चढ़्यो, रावण भवन चढ़ी ठाडो ते ही काल भो। तुलसी विराजो व्योम बाल दीप सारी भारी, देखे है रात भट काल सो कराल भो। तेज को निधान मानो कोटिक कृसानु भानु, नख विकराल मुख तैसो रिस लाल भो। हरे हरे। बाल समूह पूंछ में आग लगा लगा कर जहाँ तहाँ भाग गए और हनुमान जी छोटे हो फंद से निकलकर फिर सुमेरु पर्वत से भी विशाल हो गए। तदंतर खिलाड़ी हनुमान कूद कर सोने के कंगूरे पर चढ़ गए और वहाँ से उसी समय रावण के राजमहल पर चढ़कर खड़े हो गए। गोसाई जी कहते हैं, मित्रों, उस समय वे आकाश में अपनी लंबी पूंछ फैलाए हुए सुशोभित थे। उसको देखकर भी लोग हर हर थर्रा आते थे। उस समय वे काल के समान भयंकर हो गए। वे तेज के पुष्प से जान पड़ते थे, मानो करोड़ों अग्नि और सूर्य हैं। उनके नख बड़े विकराल थे और वैसे ही मुख भी क्रोध से लाल हो रहा था। हरे हरे।